आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएँ। मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ 25 मार्च सोमवार से 31 मार्च रविवार तक का साप्ताहिक राशिफल। सबसे पहले आ जाते हैं इस सप्ताह में आने वाले कुछ विशेष व्रत और त्योहारों पर। 25 मार्च को होली का पर्व बड़ी धूमधाम से खेला जाएगा। 26 मार्च को चैत्र मास प्रारंभ होने जा रहा है और 30 मार्च को रंग पंचमी का पर्व आ रहा है। ये तीन पर्व इस सप्ताह को बना रहे हैं विशेष। अब आते हैं ग्रहों की स्थिति के ऊपर कि इस सप्ताह ग्रहों की स्थिति कैसी रहेगी और ग्रहों की स्थिति के आधार पर ही दिया दिया जाएगा साप्ताहिक राशिफल। तो सबसे पहले गुरु की बात करते हैं, जो कि इस सप्ताह मेष राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। बुध भी गुरु के साथ युति करके मेष राशि में ही विराजमान रहेंगे। केतु अपनी सम राशि कन्या में विराजमान रहने वाले हैं। चंद्रमा तीन राशियों कन्या, तुला और वृश्चिक राशि में गोचर भ्रमण करते हुए दिखाई देंगे। मंगल शनि के साथ में क्रांतिकारी योग बनाते हुए कुंभ राशि में विराजमान रहेंगे और शुक्र, सूर्य और राहु इन तीनों ग्रहों की युति हमें मीन राशि में देखने को मिलेगी। वहीं शुक्र और बुध ये दोनों भी इस सप्ताह राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। शुक्र जो कि वर्तमान में अपनी सम राशि कुंभ में विराजमान है, 31 मार्च को वे अपनी उच्च की राशि मीन में प्रवेश करेंगे। वहीं बुध ग्रह की बात करें तो वे वर्तमान में अपनी नीच की राशि मीन में विराजमान है और 26 मार्च को वे अपनी मित्र राशि मेष में प्रवेश कर जाएँगे। तो इन दोनों ग्रहों के राशि परिवर्तन का क्या प्रभाव आपको अपने जीवन पर देखने को मिलेगा, साथ ही इस सप्ताह चंद्रमा की स्थितियों का क्या प्रभाव आपके जीवन पर रहेगा, अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो शुरू करते हैं साप्ताहिक राशिफल। और वीडियो के अंत तक आप मेरे साथ बने रहिएगा, क्योंकि मैं लेकर आई हूँ धन प्राप्ति के कुछ विशेष उपाय जिन्हें आप करके अपनी आर्थिक स्थिति में सुधार ला सकते हैं। तो इन उपायों के लिए आप वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहिए। शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक छठे, सातवें और आठवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए इतनी अच्छी नहीं रहेगी। चंद्र केतु का ग्रहण योग बना हुआ है। स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से घिरे हुए रोगियों को विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ेगा। वहीं कोई बड़ा रोग अगर आपके जीवन में है तो डेफिनेटली आप बहुत ज़्यादा केयरफुल होकर चलें, क्योंकि इस समय समस्याएँ बढ़ सकती है। इस समय शत्रु पक्ष भी आप पर हावी होने का प्रयास करेगा और रुपए पैसों से संबंधित मामलों में आपको नुकसान की स्थितियाँ देखने को मिल सकती है। सावधानी हटी, दुर्घटना घटी, इसीलिए सावधानी रख के ही आप अपने कार्यों को कीजिए। नए कार्यों की शुरुआत से इस समय बचिए। सप्ताह का मिड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। इस समय आपको अपनी लाइफ पार्टनर का साथ और सहयोग भरपूर देखने को मिलेगा। नुकसान की रिकवरी कर पाएंगे। व्यापारिक वर्ग व्यापार में नई योजनाओं का क्रियान्वयन कर अपने व्यापार को आगे बढ़ाने का प्रयास करेंगे। इस सप्ताह आप अपनी कोई प्रिय वस्तु को पुनः प्राप्त कर लेंगे जो कि बहुत लंबे टाइम से खोई हुई थी, जिससे आपकी प्रसन्नता भी बढ़ेगी और इस समय आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस भी अप होता हुआ दिखाई देगा। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए यात्राओं से भरा रह सकता है। थोड़ा सा जानवरों से सावधान रहें क्योंकि जानवरों से चोट लग सकती है और किसी पर भी ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा ना करें। मेष राशि के लोगों को प्रतिदिन शिवलिंग पर जल, बेलपत्र और अक्षत चढ़ाने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा तीन और शुभ दिशा रहेगी दक्षिण पूर्व दिशा। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक पांचवें, छठे और सातवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए थोड़ी सी मुश्किलें भरी होने वाली है क्योंकि इस सप्ताह पढ़ाई में निराशाजनक परिणाम, थोड़ी सी कठिनाई लक्ष्य को प्राप्त करने में और दिक्कतों का सामना आपको जीवन में छोटी-छोटी समस्याओं में करना पड़ सकता है। थोड़ा सा धैर्य के साथ अपने कार्यों को कीजिए। हाइपर होना या आवेश में आकर गलत निर्णय लेने से आपको इस समय बचना होगा। इस समय संतान को लेकर माता-पिता की चिंताएं बढ़ सकती है। उनके स्वास्थ्य को लेकर, उनकी आदतों को लेकर, उनकी पढ़ाई को लेकर वो थोड़े से टेंस नजर आएंगे, परंतु इस समय आपको स्थिर रहकर अपने बच्चों को सही गाइडेंस प्रदान करनी है ताकि वह सही मार्ग पर लौट आए। वर्क प्लेस पर भी काम का बर्डन थोड़ा सा अधिक रहने वाला है। सप्ताह का मिड आपके लिए स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को उत्पन्न कर सकता है, इसीलिए अपने स्वास्थ्य का इस समय विशेष रूप से ध्यान रखें। योजनाबद्ध तरीके से अपने कार्यों को करें और नए कार्य की शुरुआत की अपेक्षा जो काम चल रहे हैं उन्हीं को सही ढंग से प्रॉपर वे में करने का प्रयास करें तो वो कार्य सही तरीके से संपन्न होंगे और उसमें भी नुकसान आपको नहीं झेलना पड़ेगा। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए बहुत ही अच्छा है। फैमिली लाइफ पार्टनर के साथ आप अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताएंगे। वहीं जो लव रिलेशनशिप में है उनको लव में बड़ी सफलता प्राप्त हो, हो जाएगी। वृषभ राशि के जातक माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की पूजा आराधना करें। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा छः और शुभ दिशा रहेगी दक्षिण पश्चिम दिशा। अब आते हैं मिथुन राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक चौथे, पांचवें और छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आर्थिक समस्याओं को उत्पन्न करेगी। छोटे छोटे काम में आपके हाथ अटकेंगे, धन संबंधी समस्याएं आपके सामने आकर खड़ी होगी। इस समय आप अपने बजट को किस तरीके से मैनेज करते हैं, निर्धारित करके चलते हैं, उसी पर सारी सिचुएशन डिपेंड करेगी। इसीलिए सप्ताह के प्रारंभ में एक बजट बनाइए और उसके अकॉर्डिंगली चलिए, ताकि पैसों की दिक्कतों का सामना आपको नहीं करना पड़े। अनर्गल कार्यों में अपना रुपया वेस्ट करने की अपेक्षा आप सही जगह निवेश करेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। इस समय आपको अपनी माँ से विरोधों का सामना करना पड़ सकता है, यानी आपसी तालमेल की कमी दिखाई देगी, परंतु आप अपनी शांति सूझबूझ से अपनी बात को उन तक पहुंचाएंगे और जल्दी इस समस्या का हल निकल ही जाएगा। वर्क प्लेस पर थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ सकता है, अकेले ही आपको अपने कार्यों को पूर्ण करना होगा, परंतु सप्ताह का मिड आते आते आपकी मेहनत रंग लाएगी और आपके कामों का प्रतिफल आपको जरूर देखने को मिलेगा। अधिकारी भी आपसे प्रसन्नचित्त नजर आएंगे। करियर को लेकर जो युवक युवतियां परेशान थे, उनकी परेशानी का हल आपको प्राप्त हो ही जाएगा, यानी अब निकल जाएगा। इस समय आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा और धर्म कर्म के कार्यों से जुड़कर आप अपने अंदर एक नई ऊर्जा और मानसिक शांति का अनुभव करेंगे। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए गृह कार्यों में अपने परिवार का साथ देने का है। इस समय अनर्गल यात्राएं करने से बचें, क्योंकि एक्सीडेंट की संभावना बनी हुई है, इसलिए अपने परिवार के साथ ही वीकेंड को मनाने का प्रयास करें। इस राशि के लोगों को श्री सूक्त का पाठ करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा आठ और शुभ दिशा रहेगी दक्षिण दिशा। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक तीसरे, चौथे और पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए बल और पराक्रम से भरी रहेगी। छोटे भाई बहनों का साथ और सहयोग आपको भरपूर देखने को मिलेगा। कार्य प्रगति पर रहेंगे और योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों का भी लाभ प्राप्त होगा। इस समय प्रतिद्वंदी कितना भी प्रयास कर ले, आपके कार्यों में किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचा पाएंगे। इस समय आप बहुत डेयरिंगनेस से अपनी हर परिस्थिति को डील करेंगे, जिससे आप और अधिक कॉन्फिडेंट नजर आएंगे। सप्ताह का मिड आपके लिए थोड़ा सा मिक्स रिजल्ट लेकर आएगा। इस समय फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हो सकती है, इसीलिए बजट देखकर चलें। किसी को भी इस समय ना उधार दें और नहीं किसी से उधार चल लेकर अपने कार्यों को करने का प्रयास करें। जितना हो सके आप अपने ही पैसे को थोड़ा सा घुमाकर अपने इस समय को निकालने का प्रयास करें।
इस समय आपको वर्क प्लेस पर भी कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, उसके लिए मेंटली प्रिपेयर रहें। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा। एक सकारात्मक ऊर्जा आप अपने चारों तरफ महसूस करेंगे और भगवान की भक्ति या कोई विशेष अनुष्ठान से आप जुड़ेंगे। आदित्य हृदय स्त्रोत का आपको रोजाना पाठ करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा दो और शुभ दिशा रहेगी दक्षिण पूर्व दिशा। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक दूसरे, तीसरे और चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए इतनी अच्छी नहीं है। कुटुंब में कुछ अशुभ समाचारों से भरा ये टाइम पीरियड रह सकता है, इसीलिए अपने मन को थोड़ा सा स्थिर कर लें। इस समय परिवार को संभालने का दायित्व आप पर है, इसीलिए अपनी फैमिली के लिए एक मजबूत स्तंभ बने। इस समय धन संबंधी समस्याएं हो सकती है, थोड़ी सी कठिनाई आपको अपने कार्यों को पूर्ण करने में आ सकती है, इसीलिए ऐसी समस्याओं से डील करने के लिए आप अपनी बचत को इस्तेमाल कर सकते हैं। इस समय आप कोई भी पैतृक संपत्ति संबंधी विवादों को पुनः न उकेरे। सप्ताह का मिड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। राजनीति से जुड़े हुए शुभ समाचारों की प्राप्ति आपको होती हुई दिखाई देगी। फाइनेंशियल कंडीशन मजबूत रहेगी। पराक्रम और बल में वृद्धि होगी और कार्य फटाफट से होते दिखाई देंगे। योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों का विशेष लाभ भी आप प्राप्त करेंगे। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए बहुत मिला जुला रहेगा। इस समय माँ के स्वास्थ्य को लेकर चिंता हो सकती है। थोड़ा सा अपने कार्यों को ऑर्गेनाइज वे में पूरा करने का प्रयास करें। सिंह राशि के लोग माता लक्ष्मी को लाल पुष्प अर्पित करें। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा सात और शुभ दिशा रहेगी उत्तर पश्चिम दिशा। अब आते हैं कन्या राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक आपके खुद की राशि दूसरे और तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए इतनी अच्छी नहीं है। इस समय आपके ददियाल वालों से किसी बात को लेकर मतभेद हो सकते हैं, जिससे संबंध खराब हो सकते हैं। थोड़ा सा धैर्य के साथ अपने रिश्तों को डील करें। इस समय काम में भी लापरवाही बिल्कुल भी ना करें। नए कार्यों की शुरुआत आप करने से बचें। इस समय अगर आपको कार्य पूर्ण करने में कठिनाई आ रही है तो आप अपने बॉस की, अधिकारियों की सलाह ले सकते हैं। वहीं आप अपने घर के बड़ों का मार्गदर्शन भी ले सकते हैं। इस समय जितना शांत रहकर आप अपने कार्यों को करेंगे उतना ही आपके कार्य फटाफट से होते चले जाएंगे और मुश्किलें कम हो जाएगी। सप्ताह का मिड आपके लिए मिला जुला रहेगा। कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा।
इस समय योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों का लाभ भी प्राप्त होगा। मेहनत आपने जो कर रखी है उसका बेहतर परिणाम आप इस समय प्राप्त करेंगे। आपको परिवार का पूरा साथ और सहयोग देखने को मिलेगा। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। छोटे भाई बहन और कजन्स के साथ चल रहे मतभेद समाप्त हो जाएंगे और उनके साथ अच्छा और क्वालिटी टाइम आप इस समय बिताते हुए दिखाई देंगे। इस राशि के लोगों को श्री सुक्तम का पाठ करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा नौ और शुभ दिशा रहेगी उत्तर दिशा। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक बारहवें आपकी खुद की राशि और दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए खर्चों से भरी रह सकती है। अपने खर्चों को थोड़ा सा बैलेंस और नियंत्रित करने का प्रयास करें। इस समय अनर्गल किसी से भी वाद विवाद की स्थितियों से जितना दूर रहेंगे आपके लिए बेहतर रहेगा। इस समय आपको कोई भी रिस्की काम में हाथ नहीं डालना चाहिए और गलत तरीके से धन कमाने का प्रयास भी बिल्कुल भी ना करें, वरना नौकरी पर आंच आ सकती है। सप्ताह का एंड यानी सप्ताह का मिड यानी वीक के मिड में आप अपने घर के बड़ों का आशीर्वाद प्राप्त करेंगे। समस्याएं कम होती हुई दिखाई देगी। योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों का भी आप बहुत अच्छा लाभ प्राप्त करते हुए दिखाई देंगे। इस समय कोई भी कार्य जल्दबाजी में करने से बचें और जो कार्य कर रहे हैं उसको पूरा कंसंट्रेशन और डेडिकेशन से करें। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए बहुत ही बेहतर रहने वाला है। इस समय सामाजिक कार्यक्रमों में परिवार के साथ हिस्सा लेंगे और परिवार और कुटुंब के साथ मेल मिलाप के कार्यक्रम चलते रहेंगे। इस राशि के लोगों को शुक्रवार को पूजा के समय इन मंत्रों का जाप करना चाहिए। ओम महालक्ष्मी नमः। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा एक और शुभ दिशा रहेगी उत्तर पूर्व दिशा। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक ग्यारहवें, बारहवें और आपकी खुद की राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए कठिन समय लेकर आएगी। इस समय थोड़े चैलेंजेस आपके लिए जरूर दिखाई देंगे, परंतु आप अपने धैर्य से इन चैलेंजेस को पार कर ही लेंगे। इस समय किसी भी कार्य को जल्दबाजी में न करें और शांति से अपने मुद्दों को सुलझाने का प्रयास करें। अचानक धन लाभ के योग बनेंगे। आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा। सप्ताह का मिड आपके लिए खर्चों से भरा रह सकता है। अपने खर्चों को थोड़ा सा बैलेंस करके चलने का प्रयास करें। इस समय अनर्गल निवेश से बचें। बचत योजनाओं में किया गया इन्वेस्टमेंट आपके बड़े काम आएगा। सहकर्मियों के साथ अच्छा तालमेल देखने को मिलेगा।
सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। इस समय आप अपने कजन्स के साथ, ददियाल वालों के साथ अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताएंगे और ये समय आपके लिए यादगार बन के रहेगा। इस राशि के लोग घर में तांबे, पीतल और चांदी का कछुआ स्थापित कर सकते हैं। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा छह और शुभ दिशा रहेगी पश्चिम दिशा। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक दसवें, ग्यारहवें और बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए थोड़ी सी टफ रहने वाली है। इस समय काम की अधिकता की वजह से थकान और कमजोरी का अनुभव करेंगे। अधिकारी भी थोड़े से आपसे नाखुश नजर आएंगे, इसीलिए काम का बर्डन भी आप पर अधिक रहेगा। इस समय बस आपको अपनी हिम्मत को बटोरना है और अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को जगाना है। आप जितना डेडिकेशन अपने काम में दिखा सकते हैं दिखाएं, इससे आप अपने कार्यों में सफलता जरूर हासिल करेंगे। कठिनाइयां हमें आगे बढ़ने का हौसला देती है, इसलिए निराश होने की जगह इनका सामना करें। सप्ताह का मिड आपके लिए बहुत ही बेहतर परिस्थितियां लेकर आएगा। जो मेहनत आपने सप्ताह के प्रारंभ में की है उसका यथेष्ट फल आप अब प्राप्त करेंगे। अचानक धन लाभ के योग बनेंगे। अगर आपने किसी को उधार दे रखा है तो वो व्यक्ति आपका उधार चुका कर जाएगा, जिससे आपके मन में प्रसन्नता के भाव उत्पन्न होंगे। इस समय सामाजिक कार्यक्रमों में आपकी भागीदारी भी बढ़ेगी। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड थोड़ा सा खर्चों से भरा रह सकता है, इसलिए अपने बजट को देखकर चलें और अनर्गल खर्च बिल्कुल भी ना करें। इस समय मित्रों का अच्छा साथ मिलेगा और व्यापारिक वर्ग को कोई बड़ा ऑर्डर विदेशों से प्राप्त हो सकता है। इस राशि के लोगों को गाय को हरा चारा खिलाना चाहिए और पक्षियों को दाना डालें। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा पांच और शुभ दिशा रहेगी उत्तर पूर्व दिशा। अब आते हैं मकर राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक नवम, दशम और एकादश भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए इतनी अच्छी नहीं है। इस समय नए कार्यों की शुरुआत से बचें। जो युवक युवतियां नौकरी की तलाश कर रहे हैं उनको निराशा का सामना करना पड़ सकता है। इस समय धैर्य बनाए रखें और कोशिशों को जारी रखें। इस समय आप अपने अधूरे पड़े हुए कार्य को पहले एक कार्य लें, फिर दूसरा, फिर तीसरा, इस तरीके से वन बाय वन लेते चले जाएं। बल्कि इस समय आप किसी भी कार्य में ऐसा ना करें कि एक कार्य को अधूरा छोड़ दिया, फिर आगे बढ़े, फिर अधूरा छोड़ा, फिर आगे बढ़े, वरना अधूरे पड़े हुए कार्यों की लिस्ट लंबी हो सकती है। आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा। इस समय आप लोगों की सहायता के लिए आगे आएंगे, जिससे आप मानसिक शांति, नई ऊर्जा और मान सम्मान और प्रतिष्ठा अपनी बढ़ाते हुए दिखाई देंगे।
सप्ताह का मिड आपके लिए काम की अधिकता लिए हुए है। इस समय काम में बहुत बर्डन आप महसूस करेंगे, परंतु इस प्रेशर को आप रिलीज कर दें और एक स्ट्रैटेजी और योजना बनाकर काम करें। सभी कार्य फटाफट से हो जाएंगे। व्यापारिक वर्ग अपने काम में कुछ बदलाव कर सकते हैं और ये बदलाव आपके लिए बहुत ही सकारात्मक साबित होंगे। पिता का पूरा मार्गदर्शन आपको देखने को मिलेगा। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए मौज मस्ती में गुजरेगा। इस समय किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है जो कि आपके जीवन को नई दिशा प्रदान करेगा। इस राशि के लोगों को विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा दो और शुभ दिशा रहेगी उत्तर पश्चिम दिशा। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक आठवें, नौवें और दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए यात्राओं से भरी रहेगी, परंतु इस समय लंबी दूरी की यात्रा खुद तय कर कर मत जाइए, क्योंकि खुद ड्राइव करेंगे तो एक्सीडेंट होने की संभावना अधिक बन सकती है। इसीलिए बहुत सेफ साइड चलें। हो सके तो यात्राओं को भी टाल दें, रिस्की कामों में इन्वेस्टमेंट ना करें और भावुकतावश अपनी गोपनीय बातों को किसी के साथ शेयर ना करें, वो वरना वो व्यक्ति आपको नुकसान पहुंचा सकता है। इस समय सजग रहकर, खुद खड़े रहकर अपने कार्यों को करेंगे, तभी आप अपने कार्यों में सफलता हासिल करेंगे। सप्ताह का मिड आपके लिए बहुत ही अच्छा और भाग्यवर्धक रहेगा। आपके काम फटाफट से होते चले जाएंगे, नए कार्यों की शुरुआत आप कर सकेंगे। इस समय आप योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों का भी अच्छा लाभ प्राप्त करेंगे। नया स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए फंड की व्यवस्था हो जाएगी। वहीं जो युवक युवतियां नौकरी की तलाश कर रहे हैं उनकी तलाश खत्म होगी, अच्छी नौकरी मिलने के पूरे योग बनेंगे। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए थोड़ा सा काम अधिक लेकर आएगा। परिवार के साथ आप गृह कार्यों में उनकी मदद जरूर करेंगे, परंतु जितने कार्यों की लिस्ट बना रखी है उतने कार्य पूर्ण नहीं हो पाएंगे, पर उन कार्यों को वीक के डे के बीच में आप कर सकते हैं। एक एक कार्य को लें और उसे पूरा करते चले जाएं। इस राशि के लोगों को दक्षिणावर्ती शंख की पूजा करके इसे अपने धन या तिजोरी वाले स्थान पर रख दें। आपका शुभ रंग रहेगा काला, शुभ अंक रहेगा छह और शुभ दिशा रहेगी दक्षिण पश्चिम दिशा। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा इस वीक सातवें, आठवें और नौवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। सप्ताह की शुरुआत आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है। इस समय पार्टनरशिप को खतरा हो सकता है। व्यापारिक वर्ग अगर पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं तो अपने पार्टनर की भावनाओं का सम्मान भी करें और उस पर नज़र भी रखें।
क्योंकि इस समय पार्टनर से धोखा भी मिल सकता है और पार्टनरशिप खंडित भी हो सकती है। व्यापारिक वर्ग के लिए ये समय बहुत ज़्यादा सावधानी के साथ आगे बढ़ने का है। जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर मतभेद हो सकते हैं, इसलिए उनसे भी झगड़ा बिल्कुल भी ना करें। लव रिलेशनशिप में अभी इस समय आपको आगे बढ़ने से पहले अपने साथी के बारे में पूरी जांच पड़ताल जरूर कर लेनी चाहिए। आंख मूंद कर भरोसा करेंगे तो हो सकता है आपको धोखा मिल जाए, तो सावधानी के साथ वीक के प्रारंभ में चलना होगा। सप्ताह का मिड आपके लिए योजनाबद्ध तरीके से अपने कार्यों को पूर्ण करने का है। इस समय अचानक धन लाभ के योग बनेंगे, पर रिस्की कामों में इन्वेस्टमेंट ना करें। इस समय आपको धैर्य के साथ अपने कार्यों को करते चले जाना है। यात्राएं सुखद और मंगलमय रहेगी और इस समय कोई भी इम्पोर्टेंट मीटिंग अगर आपकी संपन्न होनी है तो वो आपके लिए फेवरेबल रहेगी। सप्ताह का एंड यानी वीकेंड आपके लिए मौज मस्ती और आध्यात्मिक कार्यों में व्यस्त रहने का है। इस समय आप आध्यात्मिकता से भरपूर रहेंगे और परिवार के साथ किसी धार्मिक स्थल की यात्रा कर सकते हैं। इस राशि के लोगों को भगवान सूर्य नारायण की पूजा आराधना करनी चाहिए और उन्हें जल अर्पित करें। आपका शुभ रंग रहेगा लाल, शुभ अंक रहेगा चार और शुभ दिशा रहेगी पूर्व दिशा। तो ये है 25 मार्च सोमवार से लेकर 31 मार्च रविवार तक का साप्ताहिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।